Hello student, Dr.Lata Agarwal. Today we are going to discuss Anglo-Maratha struggle. बच्चों, आंग्ल मराठा संघर्ष, चार संघर्ष हुए और इन चार संघर्षों के बीच में एंग्लो मराठा ट्रीटीज हुई, जिसके कारण 1818 तक मराठा परास्त हो गए और भारत में एक नवीन अंग्रेज राजनीतिक शक्ति या सत्ता का उद्भव हुआ। मुगल साम्राज्य के पतन के बाद मराठा शक्ति अपने प्रभुत्व में आई और मराठा शक्ति के पतन के बाद अंग्रेज शक्ति प्रभुत्व में आई। सत्रह सौ बहत्तर में माधवराव की मृत्यु के बाद अंग्रेज मराठों के मध्य फूट पड़ गई और उस आपसी फूट का लाभ अंग्रेजों ने उठाया। परिणामतः तीस अगस्त सत्रह सौ तिहत्तर को रघुनाथ राव ने पेशवा बनने के लिए नारायण राव का वध करा दिया और उसने अंग्रेजों से सात मार्च सत्रह सौ पिचहत्तर को बम्बई सरकार से संधि कर ली, जो सूरत की संधि कहलाई। उसका पहला उद्देश्य पेशवा बनना था और पेशवा बनने के लिए उसने सालसेट बसीन तथा बम्बई के निकटवर्ती प्रदेश अंग्रेजों को सौंपने के लिए तैयार हो गया। ब्रिटिश गवर्नर जनरल का लोभ या महत्वाकांक्षा बढ़ती गई। परिणामतः 18 मई 1775 को अरास नामक स्थान पर अंग्रेजों और मराठों के मध्य युद्ध हुआ और उसका उद्देश्य रघुनाथ राव को <clears throat> पेशवा बनाना था। पुनः पुरंदर की संधि हुई। <clears throat> एक मार्च सत्रह सौ छिहत्तर को कलकत्ता काउंसिल ने नाना फडणवीस के साथ संधि की, जो पुरंदर की संधि कहलाई, और उसके अंतर्गत पूना दरबार ने अंग्रेजों को युद्ध की क्षतिपूर्ति के लिए बारह लाख रुपए देना स्वीकार किया। सालसेट के द्वीप पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। धीरे-धीरे अंग्रेजों ने इन संधियों के माध्यम से उत्तरी और दक्षिण भारत की राजनीतिक सत्ता को अधिकृत करने में सफलता प्राप्त की। महादजी सिंधिया जो अंग्रेजों का विरोधी था और इसी कारण 19 जनवरी सत्रह को होलकर होलकर तथा सिंधिया के नेतृत्व में मराठों ने तेलगांव नामक स्थान पर अंग्रेज़ों को घेर लिया और अंग्रेज़ों को एक बहुत ही अपमानजनक बड़गांव की संधि 19 जनवरी सत्रह को करनी पड़ी। और यह संधि के, इस संधि के अंतर्गत अंग्रेज़ रघुनाथ राव को मराठा को सौंप देंगे और अंग्रेज़ों द्वारा जीते गए सभी प्रदेश मराठों को दिए गए और साथ ही दो अंग्रेज़ अधिकारियों को मराठा में बंधक के रूप में रखने का निर्णय लिया गया। पुनः युद्ध का होना अवश्यंभावी हो गया। परिणामतः फरवरी 1780 में पुनः युद्ध प्रारंभ हुआ और 13 अक्टूबर सत्रह सौ इक्यासी को महादजी को सालबाई की संधि करनी पड़ी। 17 मई सत्रह सौ बयासी को अंग्रेज़ों और मराठों के बीच में सालबाई की संधि हुई, जिसमें सालसेट तथा भड़ौच पर अंग्रेज़ों का अधिकार स्वीकार हो गया और अंग्रेज़ों ने आश्वासन दिया कि वे भविष्य में रघुनाथ राव को किसी प्रकार की सहायता नहीं देंगे। पेशवा ने वचन दिया कि वह किसी यूरोपियन जाति को अपने दरबार में नहीं रखेगा। फतेह सिंह गायकवाड़ को बड़ौदा का शासक स्वीकार कर लिया और उसको जीते हुए प्रदेश वापस लौटा दिए। इसका महत्व प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के परिणाम के रूप में निकला और जिससे यद्यपि इस संधि में जो अंग्रेज़ों ने मराठों की आंतरिक फूट और दुर्बलताओं का लाभ उठाया, वह उसके लिए धीरे धीरे महत्वपूर्ण बनता गया और ये महत्वपूर्ण संधि अंग्रेज़ों को भारत में प्रभुत्व स्थापित करने के लिए कारगर सिद्ध हुई। इतिहासकारों ने इस आंग्ल मराठा संघर्ष को, प्रथम संघर्ष को बहुत ही अंग्रेज़ों के लिए महत्वपूर्ण माना है। इस प्रकार सालबाई की संधि से मराठों को नहीं बल्कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को लाभ पहुंचा। धन्यवाद।